दोस्तों Tyagi Trading Tips में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर बात होने वाली है तीन से चार शेयर के बारे में जो आने वाले टाइम में आपको अच्छा पैसा बना के दे सकते हैं। स्टार्ट करते हैं यहाँ पर adtya birla कैपिटल से। रिजल्ट्स कंपनी के आ चुके हैं, दो सौ चौदह रुपये का भाव है। तो देख लेते हैं कि कितनी गिरावट इस शेयर के अंदर है या फिर पाँच साल में कितना पैसा इसने बना के दिया है। सबसे पहले पाँच साल देखेंगे, एक सौ अट्ठावन परसेंट के रिटर्न, बीच में तेजी गिरावट तेजी गिरावट, इस तरीके से सिलसिला इसके अंदर चल रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करते हैं तो देखिए बड़ी गिरावट ही है इसके अंदर, यानी कि एक उम्मीद है कि आने वाले टाइम में पैसा बन सकता है। ठीक है, तो अभी कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं। ठीक है, मार्केट कैप छप्पन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। ठीक है, तो फिलहाल तो देखिए हाई जो इसने बनाया था वो भी देख लीजिए एक बार, दो सौ छियालीस रुपये का। कितने पे चल रहा है? दो सौ चौदह रुपये। तो अभी ऊपर से कोई खास गिरावट नहीं हुई है, कोई तेज़ी भी खास नहीं थी, तो इतनी ज़्यादा गिरावट की एक्सपेक्टेशन भी हम नहीं कर सकते। हाँ, इतनी एक्सपेक्टेशन जरूर है कि आने वाले टाइम में तीन सौ रुपये तक ये शेयर मार सकता है। उसके पीछे की वजह क्या है इस कंपनी के फंडामेंटल, चलिए देख लेते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं, एक साल पहले सात हज़ार छः सौ करोड़ का इस कंपनी का रेवेन्यू आता था, उसके बाद आठ हज़ार आठ सौ करोड़ का, उसके बाद दस हज़ार नौ सौ करोड़ का, उसके बाद देखिए गिरावट हो जाती है थोड़ी सी, आठ हज़ार छः सौ करोड़ पहुंच जाता है। अब देखिए फिर दोबारा से दस हज़ार तीन सौ करोड़ का इस कंपनी का रेवेन्यू निकल कर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। अब देख लेते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग PROFIT भी छत्तीस छत्तीस परसेंट का है। साथ ही अगर नेट PROFIT देखने की कोशिश करते हैं तो एक हज़ार इक्कीस करोड़ का है, जो कि पिछले क्वार्टर से ज़्यादा है, लेकिन इस क्वार्टर से कम है। बाकी के तीन चार क्वार्टर जो भी हैं उनसे सबसे अच्छा ही PROFIT यहाँ पर देखने को मिला है। ओवरऑल मिला के देखेंगे तो परफॉर्मेंस का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और देखिए तेज़ी यहाँ पर बनी है, हो सकता है और भी तेज़ी बन जाए, लेकिन शॉर्ट टर्म की बात यहाँ पर नहीं चल रही है। लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा पैसा ये शेयर बना के दे सकता है। गिरावट होती है, थोड़ा थोड़ा खरीद के इकट्ठा कर सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में आपने देखा कि एक कंपनी थी जिसका रिजल्ट के तुरंत बाद इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिली, लेकिन उसके बाद अगर आप देखते हैं तो अच्छा पैसा उसने बना के दिया है। चलिए उसको भी कवर यहाँ पर कर लेते हैं। शेयर का नाम है JM Financial Limited। इस शेयर की बात करें एक सौ अड़तीस रुपये का भाव है। ऊपर की साइड में इसने कितना मारा था, एक सौ अड़सठ रुपये, तो सत्तर पिछहत्तर रुपये से इस शेयर को कवर किया था और अच्छा पैसा इस शेयर ने बना के दिया है। बीच बीच में उछाल भी देखने को मिलते हैं। नीचे की साइड में कितना गया था, एक सौ सैंतीस, ऊपर कितना मार दिया देखिए एक सौ इकसठ रुपये। तो ज़बरदस्त ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता रहता है। ठीक है, शेयर के अंदर पोटेंशियल है दो सौ रुपये जाने के लिए। मार्केट कैप देखेंगे तेरह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, तो चाहो तो शेयर पर ही फोकस कर सकते हो, लेकिन बात लंबे समय की चल रही है, शॉर्ट टर्म की मैं बात यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ। अगली कंपनी है रतन इंडिया एंटरप्राइजेस। क्या करें इस शेयर के अंदर, देखिए चार परसेंट की तेजी बनी है। जब गिरावट बड़ी होती है तो फिर थोड़ा सा यहाँ पर रिकवरी देखने को मिल जाती है। फिलहाल देखिए पैंसठ रुपये नब्बे पैसे के आसपास शेयर चल रहा है। यहीं से फिर दोबारा गिरावट होने वाली है क्या फिर जो हाई बनाया था शेयर ने चौरानवे रुपये का, फिर दोबारा से चौरानवे रुपये आने वाले टाइम में मार सकता है। देखिए टाइम बताएगा।
वो सारी चीज़ें 9000 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी के बिजनेस वाइज बात करें या कंपनी का रेवेन्यू नेट प्रॉफिट देखें तो अच्छा ही है, कोई ख़राब नहीं बोल सकते प्राइस और मार्केट कैप के अकॉर्डिंग। तो चाहो तो शेयर पर फोकस कर सकते हो, याद रखिएगा लंबे समय के लिए। दोस्तों अगली कंपनी है Larsen and Toubro finance limited. इसके अंदर क्या करें, एक सौ छियालीस रुपये का भाव है। कभी ये सत्तर पिछहत्तर रुपये का शेयर होता था, इस शेयर को कवर किया, अच्छा खासा पैसा इसने बना के दिया, एक सौ चौरानवे रुपये का टारगेट आपको दिखाया, ठीक है। आने वाले टाइम में एक सौ चौरानवे, दो सौ, ढाई सौ रुपये भी आने वाले टाइम में टूट सकता है, लेकिन समय देना पड़ेगा इस कंपनी को। ये कंपनी काफ़ी अच्छी लग रही है अगर फंडामेंटल वाइज देखा जाए तो, ठीक है। तो मार्केट कैप भी अगर इस कंपनी का देखें पैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और पिछले पाँच साल की परफॉर्मेंस अगर देखें तो सिक्सटी टू परसेंट ये भी तेज़ी बनी है, कोई ख़ास तेज़ी बनी नहीं है। तो ओवरऑल मिला के अगर देखें तो पैसा आने वाले टाइम में शेयर आपको बनाकर दे सकता है। चलिए देख लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स। तो अगर बात करते हैं सितंबर क्वार्टर की, एक साल पहले की 3200 करोड़ का रेवेन्यू आता था, उसके बाद 3500 करोड़ का, उसके बाद 3600 करोड़, 3700 करोड़, अभी देखेंगे 4019 करोड़ का इस कंपनी का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। चलिए इसी तरीके से कंपनी का प्रॉफिट भी देख लेते हैं यहाँ पर। तो छः सौ सत्तानवे करोड़ का प्रॉफिट है, इससे पहले वाले क्वार्टर में छः सौ पिचासी करोड़ का था, उससे पहले वाले में पाँच सौ तिरपन करोड़ का प्रॉफिट, उससे पहले छः सौ उनतालीस करोड़ का, उससे पहले पाँच सौ चौरानवे करोड़ का। तो लगभग सात सौ करोड़ के आसपास ये कंपनी नेट प्रॉफिट के अंदर पहुंच चुकी है। अट्रैक्टिव यहाँ पर लग रही है। जी एफ I D I का इस कंपनी के अंदर थोड़ी बहुत खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डी आईज ने अपना स्टेक यहाँ पर बढ़ाया है, आठ परसेंट होता था, बढ़ाकर कितना कर लिया ट्वेल्व परसेंट। लेकिन उसी के विपरीत अगर देखते हैं तो एफ I की ग्यारह परसेंट की हिस्सेदारी थी, उसने घटाकर कितनी कर ली six point seven three percent की, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के देखें प्रमोटर की होल्डिंग भी देख लीजिए sixty five point eight six से कितना हो गया, थोड़ी सी यहाँ पर बढ़ी है, ठीक है। तो एफ I की बात करें तो घटी है हिस्सेदारी, डी I ने बढ़ाई है और साथ ही प्रमोटर ने बढ़ाई है। अच्छी जानकारी यहाँ पर है कि शेयर आने वाले टाइम में आपको पैसा बनाकर ये दे सकता है, रिजल्ट्स अच्छे आए हैं, ठीक है, समय आपको देना पड़ेगा। चलिए देख लेते हैं अगली कंपनी। दोस्तों अगली कंपनी IRB infrastructure की बात करें, तिरपन रुपये नब्बे पैसे का भाव है। एक साल पहले इस शेयर को अगर देखते तो अच्छा खासा पैसा इसने चौंतीस रुपये से अच्छा खासा ऊपर की साइड में तेजी करके सेवेंटी सिक्स रुपीज़ तक पैसा बना के दिया। फिर गिरावट शुरू हो गई है तो सेवेंटी एट रुपीज़ इसने मारा है थर्टी थ्री से, तो फिर दोबारा से अस्सी पिचासी रुपये तक शेयर जा सकता है। है पावर इसके अंदर बत्तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप कंपनी का है। लॉन्ग टर्म यानी कि पाँच साल की अगर बात करते हैं तो पाँच सौ चौरासी परसेंट के रिटर्न ये कंपनी बना के दे चुकी है। तो कुछ पोटेंशियल है तभी पैसा बना के दिया है, यानी कि आने वाले टाइम में भी कंपनी पैसा आपको बनाकर दे सकती है। तो चलिए अब इस कंपनी के देख लेते हैं हम फंडामेंटल। तो दोस्तों जून क्वार्टर की अगर बात करते हैं, एक साल पहले की देखिए एक हज़ार छः सौ करोड़ का इस कंपनी का रेवेन्यू था।
उसके बाद 1700 करोड़ का, उसके बाद 1900 करोड़ का, उसके बाद 2000 करोड़ का, उसके बाद 1800 करोड़ का। ये जून तक की परफॉर्मेंस है। करंट की परफॉर्मेंस भी यहाँ पर देख लेते हैं। तो जून क्वार्टर में 140 करोड़ का इस कंपनी का नेट प्रॉफिट था। कितना? 140 करोड़ का। उससे पहले 189 करोड़ का, उससे पहले एक सौ सतासी करोड़ का, उसके पहले देखेंगे छियानवे करोड़ का, उससे पहले एक सौ चौंतीस करोड़ का। अब देखना यहाँ पर यह है कि क्या ये कंपनी अब आगे कल भागती नजर आएगी या गिरती नजर आएगी, कल मार्केट डिसाइड करेगा। चलिए देख लेते हैं करंट की सिचुएशन, यानी कि आज की परफॉर्मेंस कैसी है। दोस्तों प्रॉफिट की अगर बात करते हैं क्वार्टरली बेसिस पे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, इस तरह से आगे यहाँ पर देखा जाता है तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो 100 करोड़ का कंपनी को यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि 4% के अकॉर्डिंग है। तो हो सकता है कि गिरावट देखने को मिल जाए, लेकिन एक ऐसी भी कंपनी यहाँ पर है, ठीक है, जिसके अंदर रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं आए, फिर भी तेज़ी बनी है, पूनावाला, ठीक है, फाइनेंस की बात करें तो उसके अंदर देखें तो अच्छी खासी नुकसान देखने को मिला है, लेकिन अच्छी खासी तेज़ी शेयर के अंदर देखने को मिल रही है। दोस्तों अगला शेयर है आरबीएल बैंक। तो यहाँ पर अगर देखते हैं तो इस बैंक के अंदर थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पर देखने को मिली है, उसके बारे में डिस्कस भी यहाँ पर करेंगे, ठीक है। लेकिन बड़ी गिरावट हो गई, दिक्कत उतनी ज़्यादा नहीं थी जितना कि गिरावट हो गई है, ठीक है। वो रिकवरी भी यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन एफ आई की माल बेचने की वजह से सभी शेयर के अंदर गिरावट थी, एक प्रेशर था, तो इस शेयर के अंदर भी उसी तरह का प्रेशर था। क्या कल भी बन सकता है, आने वाले टाइम में प्रेशर फिर दोबारा बन सकता है? आप रोक नहीं सकते प्रेशर को, जब तक वो माल बेच रहे हैं मार्केट के अंदर प्रेशर ही रहेगा। जब खरीदारी करना शुरू करेंगे एफ आई तब देखिएगा कि मार्केट के अंदर तेज़ी देखने को मिलती है। तो कब देखने को मिलेगी इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। फिलहाल कल तो पाँच लगभग 550 बात करें या साढ़े पाँच सौ करोड़ का माल उन्होंने बेचा था। फिलहाल आज देखें तो फिर तीन चार हज़ार करोड़ का माल उन्होंने बेच दिया, ठीक है। तो दिक्कत परेशानी है, फिर से आज इतना माल जो बेचा गया है वो कहीं ना कहीं एक संकेत है कि अभी रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। फिलहाल आरबीएल बैंक की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे प्लस पॉइंट इस कंपनी का है कि दस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो जो रिजल्ट्स आए हैं कोई ख़राब रिजल्ट्स नहीं आए हैं। मेरी रिसर्च तो यही बोलती है कि आने वाले टाइम में तीन सौ रुपये फिर ये दोबारा शेयर मार सकता है। सौ रुपये से कवर किया था, तीन सौ रुपये मारा, उसके बीच में काफ़ी बार इसके अंदर गिरावट होती है तब भी इस शेयर को कवर किया। तो अच्छा पैसा यहाँ पर आप लोगों ने इस शेयर से बना लिया है। चलिए देख लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स। तो दोस्तों अगर बात करते हैं सितंबर क्वार्टर की, तो एक साल पहले की अगर बात करें 3008 करोड़ का रेवेन्यू था, उसके बाद 3100 करोड़ का, 3300 करोड़ का, 3400 करोड़, उसके बाद 3500 करोड़ का। इस तरीके से कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है। चलिए अब देख लेते हैं कि कंपनी का प्रॉफिट किस तरीके का देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, वही थोड़ा सा हिंट यहाँ पर देगा। तो देखिए यहाँ पे 223 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि तीन सौ बहत्तर करोड़, तीन सौ तिरपन, दो सौ तैंतीस और एक साल पहले दो सौ चौरानवे, तीन सौ करोड़ के आसपास कंपनी को प्रॉफिट देखने को मिला था क्वार्टरली। वो कितना घटकर हो गया, 223 करोड़, ठीक है। तो ये बड़ी दिक्कत वाली बात है। इसके साथ ही एक चलिए उसको भी झेल जाता मार्केट, लेकिन दिक्कत क्या है कि कंपनी का ग्रोस एनपीए कितना हो गया, परसेंट से 2.88% पहुंच गया। नेट एनपीए 0.74 था, पहुंच गया कितना, 0.79%। तो मेन कंसर्न निकल कर यहाँ पर आ रहा है। साथ ही लोन ग्रोथ और क्रेडिट कार्ड की ग्रोथ को लेकर, सेल्स को लेकर बड़ा इशू यहाँ पर देखने को मिला है, ठीक है। तो जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि गिरावट इस शेयर के अंदर देखने को मिली हुई है। लेकिन फिर नीचे से देखेंगे तो एक सौ साठ रुपये, एक सौ बासठ रुपये से ऊपर की साइड में एक सौ पिछहत्तर मारने के बाद दस पंद्रह बीस परसेंट के रिटर्न बड़े प्यार के साथ लोगों के बन चुके हैं। दोस्तों अगली कंपनी है Hindustan construction company limited HCC, अड़तीस रुपये का भाव है। तो हाई कितना मारा था शेयर ने, सत्तावन रुपये, अच्छी खासी करेक्शन देखने को मिला, तेईस रुपये से सत्तावन रुपये इसने मारा था, ठीक है। अभी अगर बात करें तो देखिए कितनी गिरावट इसके अंदर हुई थी, छत्तीस रुपये तक पहुंच गया था, अभी अड़तीस रुपये अट्ठानवे पैसे है, ठीक है। तो आज अच्छी खासी तेज़ी बनी है, रिजल्ट्स कंपनी के आ चुके हैं, तो रिजल्ट्स इतने ख़राब नहीं हैं, रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं मुझे, ठीक है। लेकिन क्वार्टरली बेसिस पे कंपेयर करेंगे और क्वार्टर्स की या फिर और क्वार्टर्स की अगर हम कंपेयर करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा स्लो ही है। चलिए फिर भी एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर बात करते हैं हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी, एक साल पहले एक हज़ार आठ सौ करोड़ का रेवेन्यू था, उसके बाद एक हज़ार चार सौ करोड़, उसके बाद एक हज़ार सात सौ करोड़, उसके बाद देखेंगे एक हज़ार आठ सौ करोड़। अभी देखेंगे गिरावट यहाँ पर क्या है कि कंपनी के रेवेन्यू के अंदर ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है। कितना, एक हज़ार चार सौ सात करोड़ तक कंपनी का रेवेन्यू रह गया। लेकिन मज़ेदार बात यह है कि कंपनी ने अपने खर्चे भी तुरंत कम कर दिए। पिछली बार पिछले क्वार्टर में एक हज़ार छः सौ करोड़ का खर्च था, तो कंपनी ने अब कितना कर दिया, एक हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़। यही एक अच्छी कंपनी की पहचान रहती है, ठीक है। तो ओवरऑल मिला के अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ऑपरेटिंग PROFIT बढ़ गया है, घटने की बजाय बढ़ गया। कितना, दो सौ बयालीस करोड़, जबकि रेवेन्यू के अंदर गिरावट है। उससे पहले एक सौ बावन करोड़ था, नुकसान था उससे पहले एक सौ अट्ठारह करोड़, उससे पहले दो सौ उनतालीस करोड़ का PROFIT था, दो सौ चौवन करोड़ का, दो सौ, तो अच्छा PROFIT कंपनी कमाती थी, तीन सौ चौबीस चौबीस करोड़ का ऑपरेटिंग PROFIT होता था, ठीक है। सारे खर्चे, इंटरेस्ट, डिप्रिसिएशन सारी चीज़ें निकाल लेते हैं, टैक्स वगैरह निकालते हैं, तो कंपनी को PROFIT कितना देखने को मिला है, चौंसठ करोड़ का। पिछले क्वार्टर से अच्छा है, लेकिन इन क्वार्टर से ख़राब है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि बड़ी तेज़ी यहाँ पर एकदम बनने वाली है, कल बहुत ज़्यादा तेज़ भाग जाएगा। फिलहाल अभी सही है शेयर, आने वाले टाइम में अगर लंबा लॉन्ग टर्म आप देते हैं तो शायद यहाँ पर पैसा आपका बन सकता है। जय हिंद, वंदे मातरम।